हेलो एवरीवन, सो आज की वीडियो में हम देखेंगे neet 2024 में Bhu bsc nursing की कैटेगरी वाइज क्या कट ऑफ रहने वाली है 2024 में। और ये वीडियो स्पेशल आपकी डिमांड पर बनाई जा रही है क्योंकि काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि जो हाई रैंक गई है आफ्टर रिजल्ट जो कट ऑफ इतनी हाई चली गई है तो उस पर वीडियो लेकर आइए। तो उसी को देखते हुए आज हम ये वीडियो बना रहे हैं और इसमें आपको पता चलेगा कि कितने मार्क्स पर इस साल आपको एडमिशन मिलेगा। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं है दिल्ली की कॉलेजेस की तरह कि सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही अलाउड हैं। इसमें अगर आप मेल हैं तो भी आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस वीडियो में किस हिसाब से वीडियो आगे फर्दर चलेगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले देखेंगे कि बी एच यू में कितनी सीट्स हैं जिस पर दोनों ही कैंडिडेट मेल और फीमेल एडमिशन ले सकते हैं। और हम देखेंगे कि लास्ट ईयर की क्या कट ऑफ गई थी, लास्ट ईयर कितनी लास्ट रैंक तक आपको कॉलेज अलॉट हुआ था, उस हिसाब से हम neet 2024 में क्या कट ऑफ रहने वाली है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल 75 सीट्स हैं जो कि आपकी ऑल इंडिया कोटे के थ्रू ही भरी जाएंगी। इसमें कोई भी स्टेट कोटा नहीं होता है। जैसे कि लास्ट वीडियो में आपने देखा है जितने भी दिल्ली के कॉलेज हैं उसमें दिल्ली एनसीआर और ऑल इंडिया कोटा दो कोटे होते हैं, बट यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ऑल इंडिया कोटा होता है। उस हिसाब से ही पूरी 75 सीट ऑल इंडिया कोटे के थ्रू ही भरी जाएंगी और मेल एंड फीमेल कैंडिडेट दोनों ही एडमिशन ले सकते हैं। चलिए तो हम और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि लास्ट ईयर लास्ट कितनी रैंक तक बी एच यू में एडमिशन मिला था। चलिए हम देखते हैं आगे। तो यहाँ पर आप देखिए बी एच यू 2023 ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक ही कट ऑफ है। जो भी लास्ट राउंड हुए थे उनमें लास्ट क्या कट ऑफ गई थी वो यहाँ आप देख सकते हैं। जनरल की कट ऑफ रही थी लगभग 1 लाख रैंक तक, ओबीसी में एक लाख छब्बीस हज़ार, one lakh twenty six thousand, E W S one lakh sixty two thousand, S C category two lakh seventy thousand और S T four lakh sixty three thousand. तो आपको मोटा अंदाज़ा लग गया होगा। अगर आपकी रैंक इतनी आ रही है तो फिर आप सेफेस्ट जोन में हैं, आपको किसी प्रकार की कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका 100% आपको कॉलेज मिल जाएगा। बट ऐसा मत सोचिए कि इतनी ही रैंक तक आपको एडमिशन मिलेगा। चलिए हम आगे बताते हैं कि कितनी रैंक तक आपको इस कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, क्योंकि सारी सीट्स बढ़ती हैं, एम बी बी एस की सीट्स बढ़ती हैं और भी कई कोर्सेज की सीट बढ़ती हैं। स्टूडेंट की चॉइस पर डिपेंड करता है कि वो एडमिशन कहाँ ले रहे हैं, तो उस हिसाब से रैंक हर साल आगे जाती है। चलिए देखते हैं neet 2024 में क्या कट ऑफ रहने वाली है B H U B S C nursing की।
तो यहाँ पर आप देखिए, जनरल कैटेगरी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपकी रैंक लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार, वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड तक अगर आपकी रैंक है, आपके मार्क्स फाइव सिक्सटी फाइव के ऊपर आ रहे हैं, फाइव सिक्सटी फाइव तक मार्क्स हैं आपके, तो आपको जनरल कैटेगरी से B H U B S C nursing में एडमिशन मिल जाएगा। आप चाहे मेल हो या फीमेल, दोनों ही यहाँ एडमिशन ले सकते हैं। ओबीसी कैटेगरी की हम बात करें तो वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक जाएगी और जिसके मार्क्स फाइव फाइव जीरो मतलब फाइव फिफ्टी मार्क्स आपके होने चाहिए। E W S category one lakh seventy thousand, marks आपके five twenty five. S C category two lakh ninety thousand, marks four forty. S T category में हम देखें तो फोर लाख नाइन्टी थाउजेंड, आप पाँच लाख भी मान सकते हैं कि पाँच लाख तक भी जा सकती है और आपकी मार्क्स थ्री फोर्टी सेवन, मतलब अगर आपके मार्क्स थ्री फोर्टी फाइव के ऊपर हैं तो भी आपको यहाँ एडमिशन मिल सकता है। तो यहाँ आप देखिए कि जो रैंक यहाँ लिखी हुई है ये लगभग सेफ रैंक है। अगर आपकी रैंक इससे पचास साठ हज़ार ऊपर आ रही है, जैसे कि एक लाख पंद्रह हज़ार है, अगर आपकी रैंक यहाँ पे डेढ़ लाख भी आ रही है तो आपको काउंसलिंग में ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए। क्या पता लास्ट राउंड तक सीट वेकेंट रहें। लास्ट ईयर ऐसा ही हुआ था, कुछ लोग ने काउंसलिंग नहीं कराई थी लास्ट राउंड में और जिससे उनके ज़्यादा मार्क्स होते हुए भी उन्हें एडमिशन नहीं मिल पाया था। तो आपकी रैंक अगर जो रैंक यहाँ दिखाई गई है इनसे पचास हज़ार रैंक ऊपर भी है तो भी आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप काउंसलिंग ज़रूर कराएं। जैसे कि अगर आपके मार्क्स जो मार्क्स यहाँ दिए हुए हैं इससे तीस पैंतीस मार्क्स, थर्टी से फोर्टी मार्क्स या थर्टी थर्टी फाइव मार्क्स कम आ रहे हैं तो भी आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। क्योंकि अगर आपको बी एच यू नहीं मिलेगा तो जितने भी दिल्ली के कॉलेज हैं आप वहाँ एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो फिर आपको सिर्फ बी एच यू ही मिल सकता है। एक और कॉलेज है, भोपाल का कॉलेज है, उसमें भी बॉयज़ को एडमिशन मिलता है। लास्ट ईयर उसकी काउंसलिंग नहीं कराई गई थी, जो भी कारण होंगे वो भी पता नहीं है। तो इस ईयर देखते हैं अगर वो ऐड होता है तो आपकी वहाँ भी सीट बढ़ेंगी। चलिए तो फिर हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि दिल्ली के जितने भी और कॉलेज हैं उनमें क्या कॉलेज वाइज कट ऑफ रह सकती है, या फिर जो भी आप डिमांड करेंगे उस हिसाब से नेक्स्ट वीडियो आपको बना के दे दी जाएगी। चलिए तो चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जैसे ही काउंसलिंग स्टार्ट होगी आपको सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर दी जाएगी। चलिए, thank you.